हेलो स्टूडेंट्स, नीट का एग्जाम NCERT सेंट्रिक होता है एंड नीट 2025 का एग्जाम भी एक्सपेक्टेड है कि वो NCERT से ही आएगा। अब बहुत बड़ा क्वेश्चन ये आता है बच्चों के दिमाग में कि NCERT बहुत ही कंसाइज किताब है, इस NCERT को हम कैसे पढ़ें कि हमें सब कुछ याद भी रहे एंड हम क्वेश्चंस को भी कर पाए। तो नीट 2025 की तैयारी में अच्छे अंक लाने के लिए आप NCERT को कैसे पढ़ सकते हैं, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो बच्चों, एज वी ऑल नो कि NCERT is our Bible. आप इसको बाइबल कहिए, गीता माता कहिए, कुरान कहिए, one and same thing, but yes of course NCERT से ही आपका पेपर बनता है, इसीलिए हम जितनी भी स्टडीज़ है उसको NCERT सेंट्रिक मान करके चलते हैं। सो आइडली आपको जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप उसको समझिए, जिस भी एक्स वाई जेड टीचर से आप पढ़ाई करते हैं आप उसको समझिए अच्छे से, उसके बाद में आप उसको रेफरेंस किताब से पढ़िए डिटेल में। रेफरेंस किताब से पढ़ने के बाद थर्ड स्टेप आता है, अब आप NCERT की रीडिंग लगाइए। जितना भी आपने उस कॉन्सेप्ट के बारे में रेफरेंस किताब में पढ़ा है वो सब कुछ कंसाइज फॉर्म में NCERT में लिखा हुआ होता है। तो NCERT बहुत ही कंसाइज फॉर्म में बहुत बड़े कॉन्टेक्स्ट को लेकर के जाता है। तो हमें NCERT को पढ़ना इसी हिसाब से है ताकि हम क्वेश्चंस सॉल्व कर पाए एंड अच्छे अंक लेकर के आ पाए। अब पढ़ने के लिए क्या तरीका होता है, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि NCERT ओपन करते हैं, word by word, line by line पढ़ना शुरू कर देते हैं। बहुत सारे सीरीज भी आप देखते रहते हैं, line by line NCERT, word by word NCERT, उससे कुछ नहीं होगा। आप समझिए, जब तक कि आप NCERT के मीनिंग को नहीं समझेंगे, जब तक आप उसके डेप्थ में नहीं जाएंगे, तब तक आप NCERT पे मास्टरी हासिल नहीं कर सकते हैं। द थिंग इज कि आपको एक्चुअल कॉन्टेक्स्ट को ग्रैब करना पड़ेगा, because you have to read in between the lines also. जिस भी क्वेश्चंस में बच्चे फंसते हैं वो क्वेश्चन आपके specifically in between the line से होते हैं या फिर कुछ ऐसे कॉन्टेक्स्ट से होते हैं जो NCERT में लिखा हुआ तो है, लेकिन जब तक कि आप उसको इन डेप्थ नॉलेज नहीं है आप उस क्वेश्चन को नहीं सॉल्व कर पाते हो। पास्ट 12 ईयर से मैं इतने सारे बच्चों के डाउट्स को केटर करती हूँ। बच्चे कहते हैं कि मैम मैंने NCERT पढ़ लिया। इनफैक्ट आप बच्चे की NCERT उठाएंगे, उसमें आप देखना लाल कलर, पीला कलर, हरा, इतने सारे कलर से उसने पेंट किया हुआ होता है किताब को, लेकिन जब क्वेश्चन सॉल्व करने की बारी आती है तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते हैं बच्चे। उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ एक प्रॉब्लम है कि सिर्फ NCERT का रट्टा मारने से कुछ नहीं होगा। लाइन बाय लाइन रट्टा आपने लाइन अंडरलाइन कर लिया, उससे कुछ भी नहीं होगा। आपको उस कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा। अगर आप उस कॉन्सेप्ट को समझ गए हैं, उसके बाद NCERT को आप पढ़ रहे हैं, तो आपको वो सारी लाइन भी समझ में आएंगी, वो वर्ड्स भी समझ में आएंगे। तो आपका फर्स्ट फोकस शुड बी, जो भी चैप्टर आप पढ़ रहे हो, जो भी कॉन्सेप्ट आप पढ़ रहे हो, उस कॉन्सेप्ट को इन डेप्थ समझिए पहले। अगर उसको इन डेप्थ समझ लिया आपने तो NCERT की लाइंस आपको बहुत अच्छी लगना शुरू हो जाएंगी, वो वर्ड्स आपको बहुत प्यारे लगना शुरू हो जाएंगे।
आप सोचिए एक एक चैप्टर जो है बायोलॉजी में उसके ऊपर बहुत भारी भरकम किताबें पड़ी हुई हैं। वो भारी भरकम किताबों को बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में, कंसाइज फॉर्म में NCERT में लिखा हुआ है। इसका मतलब ये कि बहुत ही मास्टरी हासिल करनी पड़ती है इतनी अच्छी, इतनी ब्यूटीफुल किताब बनाने के लिए, राइट। अब सेकेंडली हम आते हैं कि अब हम कैसे इस पर मास्टरी हासिल करें। मैम देखिए आइडल तरीका क्या है, जो भी आप कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, जो भी आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा, अभी आपने 2025 की तैयारी करनी शुरू कर दी है, डेली बेसिस पे आपने अपने टारगेट्स को सेट करना शुरू कर दिया है। डेली बेसिस पे जो आपने अपना टारगेट बनाया है, चाहे फिजिक्स का, चाहे केमिस्ट्री का, चाहे बॉटनी जोलॉजी का, उस पर्टिकुलर टारगेट का जो कॉन्सेप्ट है उसको इन डेप्थ समझिए। मैं वापस से अपनी बात दोहरा रही हूँ, नीट एग्जाम को क्लियर करने के लिए सिर्फ ऊपर से NCERT को अंडरलाइन करने से काम नहीं चलेगा, कॉन्सेप्ट की इन डेप्थ नॉलेज की आवश्यकता पड़ती है। दो ही चीज़ें माँगता है नीट एग्जाम, कॉन्सेप्ट की in depth knowledge and secondly questions की प्रैक्टिस करना। दोनों चीज़ें हैंड इन हैंड चलेंगी, दोनों चीज़ें साइमल्टेनियसली आपको चलानी पड़ेंगी। You can not wait for the timing कि चलो हम दिसंबर में, हम जनवरी के अंदर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना शुरू करेंगे। जी नहीं, आपको अभी से साथ साथ कॉन्सेप्ट पढ़ना है, साथ साथ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करनी है। अब कॉन्सेप्ट पढ़ने का तरीका मैंने आपको बता दिया है, कभी भी मत सोचो कि आ, मैंने एक लेक्चर को देख लिया, अब मैं सिर्फ NCERT को ऊपर से देख लेता हूँ, लाइन्स को देख लेता हूँ। तो ये ये प्योर तरीका है रट्टाफिकेशन का, and that will not give you marks, बिल्कुल भी आपको मार्क्स नहीं देगा। जी हाँ, जो क्वेश्चंस डायरेक्ट लाइन से आ रहे हैं उसमें आप भले ही अच्छा स्कोर कर लो, लेकिन जो क्वेश्चंस थोड़े से भी NCERT की लाइन को टिल्ट करके आ रहे हैं आप उसमें फंस जाएँगे, और उसमें फंसने के बाद आप नेगेटिव मार्किंग आप लेकर के जाएँगे, आप कंफ्यूज हो जाएँगे दो ऑप्शंस के अंदर। सो बच्चों, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, कॉन्सेप्ट को पहले कॉन्सेप्ट समझने पे फोकस कीजिए। कॉन्सेप्ट अगर आपने समझ लिया तो जो लाइंस NCERT को ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएँगी, ऑटोमेटिकली आपके माइंड में फीड हो जाएँगी, आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको 10 कलर यूज करके डिफरेंट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो कॉन्सेप्ट की इन डेप्थ नॉलेज जब आपको हो गई है, साथ साथ में इस कॉन्सेप्ट को जब आपने इन डेप्थ पढ़ लिया है, उसके बाद आप जाइए NCERT पे। NCERT में कौन से वर्ड्स का चयन किया हुआ है, NCERT में कौन से लाइन्स का चयन किया हुआ है, इस पर आप फोकस कीजिए। जब आपका फोकस ये होगा कि इतने ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट में से ये लाइंस में कितना ब्यूटीफुली समराइज करके NCERT ने लिख दिया है, जब आप इस इमेजिनेशन में जाना शुरू कर देंगे ऑटोमेटिकली सारी लाइंस आपके सबकॉन्शियस ब्रेन में चली जाएँगी। दूसरी चीज जो आपने करनी है इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, आप इस कॉन्सेप्ट पे बेस, आप इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चंस को कीजिए। आप एक ऐसी किताब परचेज कीजिए जिसमें NCERT बेस्ड क्वेश्चंस हैं, NCERT बेस्ड क्वेश्चंस हैं, या फिर आप खुद NCERT की लाइन से क्वेश्चंस बना सकते हैं। मैं हर साल एक सीरीज लेती हूँ आप बच्चों के लिए जिसमें मैं सारे चैप्टर्स के लाइन से क्वेश्चंस बनाए हुए हैं। तो बेसिकली उससे होगा क्या, जब आप ये NCERT आपने कॉन्सेप्ट को पढ़ लिया, NCERT की लाइंस को देख लिया, जब आप उस NCERT पे बेस्ड उन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, बिकॉज क्वेश्चन सॉल्व करने में आपकी एक्टिव लर्निंग इन्वॉल्व हो जाती है। जब आपने ये देख लिया कि कुछ वर्ड मिसिंग है इस लाइन से जो NCERT में लिखा हुआ था, ये जो लाइन है इट मेक सेंस, यहाँ पे ये वर्ड इधर से इधर होना चाहिए, then it will make more sense. तो अगर ये टाइप की प्रैक्टिस आप करना शुरू कर देंगे तो आप देखना NCERT ऑटोमेटिकली आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आना शुरू हो जाएगी। नाउ जो NCERT बेस्ड क्वेश्चंस है, इस क्वेश्चंस को भी आपको सबसे पहले कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस लगाने पड़ेंगे। कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस लगाएंगे, उसके बाद में आप पूरे चैप्टर वाइज क्वेश्चंस को लगाना शुरू करेंगे। चैप्टर वाइज क्वेश्चंस आप लगाएंगे, पर्टिकुलर चैप्टर से आपने क्वेश्चंस लगाना शुरू किया। एंड जब भी आप कोई भी चैप्टर शुरू कर रहे हैं, कोई भी chapter, the first step is आप उसके PYQs को सॉल्व कीजिए। आप उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, लास्ट के टेन ईयर की PYQ की किताब आपके पास ज़रूर होनी चाहिए, चाहे बॉटनी हो, जूलॉजी हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो। उस किताब में आपको सिर्फ क्या करना है, जब आपने कोई चैप्टर पढ़ना शुरू किया, फॉर एग्जाम्पल हम फर्स्ट चैप्टर से शुरुआत कर रहे हैं लिविंग वर्ल्ड से, तो पहला स्टेप मेरा क्या होगा, लिविंग वर्ल्ड। अच्छा जी, मेरे स्केड्यूल में कल मुझे लिविंग वर्ल्ड पढ़ाई करनी है, सबसे पहले मैं PYQs की एक स्किम रीडिंग कर लेता हूँ। मैंने ऊपर ऊपर से देख लिया कि हाँ, लिविंग वर्ल्ड से किस किस टाइप की क्वेश्चंस आए हुए हैं। ऊपर ऊपर से जब मैं उसको स्किम देख रीडिंग करूँगी, देखूंगी PYQs को, तो मुझे समझ में आएगा कि यार क्वेश्चन जो है इस पोर्शन से पूछा हुआ है, क्वेश्चन जो है इस पोर्शन से पूछा हुआ है, क्वेश्चन इस पोर्शन से पूछा हुआ है। सो बेसिकली हमने एक बहुत ही अच्छी टेक्निक को यूज़ किया, हमने हॉटस्पॉट्स फाइंड आउट कर लिए। और जब ये हॉटस्पॉट्स आपने फाइंड आउट कर लिए, जब आप कॉन्सेप्ट में जाएंगे एक्चुअल में उसको इन डेप्थ समझेंगे, तो सारे हॉटस्पॉट्स आपके दिमाग में रहेंगे। वो पर्टिकुलर हॉटस्पॉट को आप बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ पाएंगे। और जब आप NCERT की रीडिंग लगाएंगे तो भी आप वो हॉटस्पॉट्स आपके माइंड में रहेंगे एंड वो सारे हॉटस्पॉट्स को आप मिस नहीं करेंगे बिल्कुल भी, बहुत डिटेल में आप उसको पढ़ करके जाएंगे। तो आपको फर्स्ट स्टेप PYQs की स्किम रीडिंग करनी है। देन सेकेंडली, जब आपने पूरा चैप्टर फिनिश कर लिया, आपने कॉन्सेप्ट्स पढ़े, कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चंस को सॉल्व किया, चैप्टर वाइज क्वेश्चंस को सॉल्व किया, उसके बाद में उस चैप्टर के जितने भी PYQs है प्लीज़ उसको सॉल्व कीजिए। पूरा चैप्टर फिनिश होने के बाद अब मुझे स्किम रीड नहीं करना है, अब मुझे एक्चुअल में क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। अब मुझे ये देखना है कि क्या मैं इन क्वेश्चंस को कंप्लीट कर पा रहा हूँ, क्या मैं इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रहा हूँ। अगर आंसर नो आ रहा है तो you need to go through the chapter one more time, और अगर आंसर येस आता है तो there is a win win situation कि आपने ये चैप्टर पे बहुत अच्छे से मास्टरी हासिल कर ली है। सेम एक्सरसाइज को आप सेकंड चैप्टर के लिए रेप्लिकेट कीजिए, थर्ड चैप्टर के लिए, हर एक चैप्टर में आपको इसी सीक्वेंस से जाना है। अगर आप इसी सीक्वेंस से सारे चैप्टर्स को कंप्लीट कर लेंगे तो आपको फालतू की वीडियोस नहीं देखनी पड़ेंगी कि कैसे फुल मार्क्स लाना है, कैसे अच्छा स्कोर करना है।
Basically you have to enjoy the process, basically you have to think about कि यार मेरे जो जो कॉन्सेप्ट्स आने वाले हैं, देयर इज़ नो शॉर्टकट कि मैं कुछ छोटा सा तरीका अपना लूँ और उससे मैं अच्छे अंक लेकर के आ जाऊँगा। जी नहीं, आपको ये एक लॉन्ग कट लेना पड़ेगा। हार्ड वर्क का कोई तोड़ नहीं होता है। हार्ड वर्क कीजिए, आज से ही अपना एक स्केड्यूल बना लो। स्केड्यूल बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। डेज़ को एलोकेट कर लो कि मुझे किस किस कॉन्सेप्ट को करना है, किस डे पे, किस दिन मेरा चैप्टर कंप्लीट हो रहा है, किस दिन मैंने एक दिन का समय निकाला है पी वाई क्यूज़ को सॉल्व करने के लिए भी। आप देखना with passage of time you will develop confidence also, and when you will start solving full length mock test paper, आप बहुत ही बेहतर उसमें परफॉर्म कर पाएंगे। टेक्निक को यूज़ करके देखना, अगर अच्छे रिजल्ट्स आए तो कमेंट्स में मुझे बताना कि कैसा लगा आपको। एंड सेकेंडली, अगर मार्क्स नहीं इंप्रूव होते हैं तो भी मुझे कमेंट्स में बताना कि मैम हम क्या कर सकते हैं। आपके जो स्पेसिफिक क्वेरी है आप उसको कमेंट्स में डाल सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम, अ, आ रहे हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर आप हमें देखते आ रहे हैं तो स-, इस, अ, पर्टिकुलर सेशन को शेयर कीजिए अपने सारे फ्रेंड्स के साथ में, बिकॉज यू नेवर नो आप किसकी कब हेल्प कर रहे हो। Stay tuned everybody, be happy, be healthy, take care of yourself. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाय बच्चों।